गहलोत की साजिश हार रही Congress. गहलोत की पाँच गलतियों से सब तबाह। राहुल की भविष्यवाणी पड़ गई भारी।
नमस्कार, Capital TV में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। राजस्थान में Congress की बुरी हार हो रही है। अभी तक सभी सर्वे ये साबित कर रहे हैं, जिन्हें देखकर न सिर्फ राहुल गांधी सदमे में है बल्कि गहलोत के भी पसीने छूट गए हैं। लेकिन इसी बीच राहुल गांधी की एक भविष्यवाणी ने भी पार्टी को हिलाकर रख दिया। दरअसल राहुल गांधी ने सर्वे से पहले ही कबूल कर लिया था कि राजस्थान में उनकी Congress हारने वाली है। इसी बीच गहलोत की एक घिनौनी साजिश का पर्दाफाश हुआ है, जो Congress की हार का कारण है। ऐसे में 3 दिसंबर से पहले ही Congress में मातम शुरू हो गया है। चौंकाने वाला खुलासा तो ये भी है कि इस बार गहलोत और पायलट को अपनी कुर्सी बचानी भी मुश्किल है। लेकिन इसी बीच एक रिपोर्ट और धमाका कर रही है। इस रिपोर्ट में गहलोत के 5 कांड निकलकर सामने आए हैं, जो Congress की हार के लिए जिम्मेदार होंगे। कहा जा रहा है कि गहलोत ने जानबूझकर Congress को गड्ढे में डाला है, एक बड़ी साजिश रची गई है। तो चलिए बताते हैं कि अगर राजस्थान में Congress की हार होती है तो कैसे पार्टी के लिए वो खलनायक बनेंगे। दरअसल राज्य में ashok gehlot ने कई गलतियां ऐसी की जो वो चाहते तो उनसे बच सकते थे। गहलोत जानते थे कि जो वो कर रहे हैं उसका उल्टा असर पार्टी पर पड़ना तय है, पर अपनी गोटी सेट करने में वो भूल गए कि पार्टी से अलग किसी नेता का अस्तित्व नहीं होता है। सबसे पहली गलती है,
बागी नेताओं को गहलोत ने नहीं मनाया।
अपनी अकड़ में खेल रहे ashok gehlot ने Congress के बागी प्रत्याशियों को कभी मनाने की कोशिश नहीं की। वो चाहते तो अपने पद प्रतिष्ठा का इस्तेमाल कर उन्हें निर्दलीय चुनाव लड़ने से मना कर सकते थे, पर ashok gehlot डबल गेम खेल रहे थे। कहा जा रहा है कि वो खुद चाहते थे कि पार्टी को पूर्ण बहुमत ना मिले, क्योंकि उन्हें यकीन है कि पूर्ण बहुमत आने पर सरकार बनने की चाबी उनके हाथ से निकलकर पार्टी हाईकमान के पास चली जाएगी। गहलोत जानते हैं कि पूर्ण बहुमत न मिलने की पोजीशन में पार्टी के अंदर उनकी पूंछ बरकरार रहेगी और किसी तरह जोड़ तोड़ करके फिर सीएम बन जाएंगे। यही कारण रहा कि गहलोत ने अपने समर्थक बागियों को नहीं रोका और वो बागी नेता Congress पार्टी के उम्मीदवारों के खिलाफ ही चुनाव प्रचार करते नजर आए। जाहिर है कि गहलोत का दांव बहुत रिस्की है। कोई जरूरी नहीं है कि उनके गुट के जिन लोगों को टिकट नहीं मिला वो बागी बनकर चुनाव जीत ही जाएंगे, लेकिन गहलोत की चालाकी अब चुनावों में पार्टी पर भारी पड़ सकती है।
sachin piolet को बेइज्जत करते रहे गहलोत।
महाभारत युद्ध के पहले कौरवों और पांडवों के बीच समझौते की बात चल रही थी। युधिष्ठिर ने कौरवों को प्रस्ताव दिया कि वो केवल पांडवों को पांच गांव ही सौंप दे ताकि युद्ध को रोका जा सके, लेकिन दुर्योधन तैयार नहीं हुआ। परिणाम युद्ध हुआ और कौरवों को सब कुछ खोना पड़ा। ऐसा ही कुछ गहलोत और पायलट की लड़ाई में हुआ। दरअसल sachin piolet के साथ लड़ाई में ashok gehlot किसी भी कीमत पर sachin piolet को कुछ देने के लिए तैयार नहीं थे, जिससे पार्टी का डिप्टी सीएम पद तो गया ही, संगठन में भी उन्हें कोई पद नहीं दिया गया क्योंकि गहलोत इसके लिए तैयार नहीं थे। गहलोत की तरफ से सचिन के लिए कई बार आपत्तिजनक शब्दों का भी इस्तेमाल किया गया, जबकि सभी जानते हैं कि sachin piolet ने 2018 में Congress को सत्ता में लाने के लिए कितनी मेहनत की थी। गुज्जर वोट बैंक पायलट की वजह से ही Congress के साथ आया था, इसीलिए गुज्जरों ने भी मांग उठाई कि पायलट को सीएम बनाया जाए, लेकिन गहलोत की मनमानी और आलाकमान पर दबाव की वजह से ये मुमकिन नहीं हो पाया। करीब महीने पहले कहा गया कि ashok gehlot और sachin piolet के बीच मतभेद खत्म हो गए, पर शायद वो सब दिखावा ही था। चुनाव के दौरान दोनों एक ही पोस्टर में तो नजर आए, लेकिन साथ-साथ ना तो रोड शो हुए और ना ही रैलियां हुई। पायलट समर्थकों में ये साफ संदेश गया कि दोनों के बीच मनभेद अभी बरकरार है। गुज्जर वोटर गहलोत को कभी माफ नहीं कर पाए। उन्हें ये भी लगता है कि गहलोत के रहते पायलट कभी मुख्यमंत्री नहीं बन पाएंगे। गहलोत अगर थोड़ा नरमी दिखाएं होते तो शायद तस्वीर ही कुछ और होती, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और आखिर में गुज्जर बहुल्य 30 सीटें Congress के हाथों से निकल गई। यानी गुज्जरों की नाराजगी का हर्जाना Congress को इस बार झेलना पड़ेगा। खुद ये बात गुज्जर समाज चीख चीख कर कह रहा है, गहलोत की गद्दारी Congress को ले डूबी।
पेपर लीक मामले पर गहलोत की लापरवाही।
गहलोत राज में इस बार घोटाले Congress का काल बने हैं और सबसे बड़ी बात है कि इन घोटालों में गहलोत के करीबियों का नाम आया और सीएम साहब चुप्पी साधे बैठे रहे। और आखिर में राजस्थान सरकारी नौकरियां में होने वाले घोटालों की पहचान बन गया। दरअसल 5 साल में करीब 17 बार पेपर लीक की खबरें आई। राज्य में नौकरियों की सेल लगी थी जो पैसे देकर कोई भी खरीद रहा था। राज्य में पहली बार वोट डालने वाले 18 से 21 साल के युवा वोटर्स की संख्या करीब 66 लाख है। ये वर्ग नौकरियों में भ्रष्टाचार और बार-बार हुई पेपर लीक से जरूर दुखी रहा। सबसे दुखद बात ये थी कि दोषियों के खिलाफ एक्शन में सरकार ने जो लापरवाही दिखाई, उससे यही लगता है कि जब प्रदेश सरकार की मर्जी से हो रहा है। प्रदेश की प्रमुख विपक्षी पार्टी बीजेपी ने इस मुद्दे को चुनावों में जमकर भुनाया है। सांसद किरोड़ी लाल मीणा ने तो Congress के खिलाफ इस मुद्दे पर हल्ला ही बोल दिया।
उनका लॉकरों में काले धन होने का दावा भी सही साबित हुआ। इसके बाद खुद पीएम मोदी अपने भाषणों में बार-बार इस मुद्दे का जिक्र करते रहे, पेपर लीक का मुद्दा उठाते रहे। तो ऐसे में अब अगर गहलोत हारे तो युवा वोटर्स की नाराजगी इसकी सबसे बड़ी वजह होगी। इसी के साथ अगला मुद्दा है,
गहलोत ने योजनाओं को ठीक से लागू नहीं किया।
गहलोत अगर हारे तो इसकी एक वजह ये भी होगी कि योजनाएं तो खूब बनाई गई, लेकिन उन्हें अमली जामा पहनाने में बहुत लापरवाही बरती गई या फिर वो भ्रष्टाचार की भेंट चढ़ गए। आधे अधूरे और अनमने ढंग से शुरू की गई योजनाएं जनता के चिढ़ का कारण बन गई। सवा करोड़ महिलाओं को स्मार्टफोन देने की घोषणा हुई, 40 लाख को फोन देने का दावा किया गया, पर कहा जा रहा है कि वास्तव में 20-25 लाख ही फोन बांटे जा सके। जिन लोगों को स्मार्टफोन नहीं मिला उनका वोट किस तरह Congress को जाएगा। यही हाल बेरोजगारी भत्ता स्कीम और प्रदेश सरकार की फ्लैगशिप स्कीम जिसके तहत 25 लाख रुपए गंभीर बीमारियों के इलाज के लिए दिए जाते हैं, उसका रहा है। सरकार खुद इन योजनाओं के लाभार्थियों का रिकॉर्ड नहीं दे पा रही है। तो ऐसे में गहलोत की योजनाओं से काफी लोग नाराज हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उनका वोट किसको जाएगा और किसे नहीं। गहलोत की हार का अगला कारण एक और भी हो सकता है।
गहलोत राज में दो दो साल तक खाली रहे पद।
वहीं मुख्यमंत्री रहते हुए अशोक गहलोत की लापरवाही कहे या कोई अन्य कारण जिसके चलते बोर्ड निगमों सहित तमाम पद सालों साल खाली रहने का दोष भी माना जाएगा। जो नियुक्तियां चुनाव से डेढ़ दो साल पहले हो जानी चाहिए थी, वो ऐन चुनाव के मौके पर हो रही थी। चुनाव से 2-3 महीने पहले अलग-अलग समुदाय को खुश करने के लिए करीब 16 बोर्ड बनाए गए। हैरानी होगी ये जानकर कि कोई बोर्डों में अध्यक्ष पदों पर नियुक्तियां आचार संहिता लागू होने से 2 घंटे पहले तक की गई। आनन फानन में हुई इन कामों से उनका फायदा उस तरह नहीं उठाया जा सकता जितना उठाया जा सकता था। कार्यकर्ता खफा हुए सो अलग है। अब गहलोत की खुद की इन नाकामियों का ठिकरा जाहिर सी बात है उन पर ही फूटेगा। कुल मिलाकर Congress ने राजस्थान में 5 सालों तक सरकार धक्का मारकर चलाई है। Congress आपस में ही लड़ते रहे, घोटालों पर घोटाले होते रहे, सीएम तक घोटालों की छींट पड़ती रही। Congress नेता ही अपनी सरकार की पोल खोलते रहे और तो और सरकारी पदों का खेल भी जमकर हुआ। तो ऐसे में Congress को अब चुनावों में हर्जाना तो भरना ही पड़ेगा। गहलोत की चालाकी ने पूरी पार्टी को तबाह कर दिया है। रिवाज बदलने से दावे ध्वस्त हो रहे हैं। सर्वे ने रिजल्ट से पहले आईना दिखा दिया है। इसी वजह से पहले ही राहुल गांधी अपनी पार्टी की हार की भविष्यवाणी कर बैठे हैं।
खुद कांग्रेसियों को दिखाई दे रहा है कि गहलोत ने हर सेक्टर में बर्बादी और लड़ाई के अलावा कुछ नहीं किया है, तो कैसे Congress जीत हासिल कर सकती है। सट्टा बाजार ने तो पहले अपने सर्वे में सब कुछ दिखा दिया कि Congress का कितना बुरा हाल है और बीजेपी की बम्पर जीत दिखाई दे रही है। साथ ही ये भी बता दिया कि इस बार गहलोत के बड़े-बड़े मंत्री हारने वाले हैं। यही रीजन है कि Congress की रिजल्ट से पहले नींद उड़ी हुई है। राजतिलक में आज के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे नए चुनावी मुद्दों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।